पूरे देश में और पूरी दुनिया में भाजपा ढोल पीटती है, खुझ नरेंदर मोदी ढोल पीटते हैं कि वो कभी छुट्टी नहीं लेते हैं लेकिन आज देश की संसद के अंदर पहली बार कहा गया कि छुट्टी थी और छुट्टी थी ये जो शम्द दोहराए गया, ये जो लाइने दोहराई गई अगर ये किसी कॉंग्रेस के नेताने कई होती और किसी कॉंग्रेस की सरकार वहाँ पर होती तो सोच करके देखिए मीडिया केवल इतनी सी बात छुट्टी थी इतनी सी बात के उपर किस तरह का हंगमा वर्पाती और हंगमा शायद होना भी चाहिए दरसल देश के रक्षामंत्री रासनाथ सी 9 दिसंबर को जो घटना होई कल हमने आपको बताया कि किस तरह से भारत और चीन के सैनिकों के बीच में जड़प हुई उसमें कुछ सैनिक घायल होने की खबर भी सामने है इस बात के उपर आज दोपैर बारा बजे रक्षामंत्री की तरफ से जवाब दिया गया और इस बात को लेकर के जो विपक्स के सांसदों की तरफ से इतराज जताया गया कि 9 दिसंबर की घटना है आपने कल इसको 12 दिसंबर को क्यों बताया इस बात को लेकर के जो है वो विपक्स ने इतराज उठाया की संसद का सतर चल रहा है और संसद में इस बात को रखा जाना चाहिए था वो बात संसद में ना रख करके मीडिया के द्वार आमें पता चली देखिए देश के संसद वो बहुत मेत्पूर्ण होता है और खास करके जब ऐसी कोई घटना हो जाती तो उसके लिए तो संसद का विसे सतर बुलाये जाता है कि विशे सतर मुला कर कि उस पर चर्चा की जा सके लेकिन जब संसद का सतर चल रहा था उस वक्त में घटना होती है और वो घटना संसद से सांसदों को नहीं बलकि मीडिया से पता चलती है सोचे इस बात को 9 दिसंबर को जो है घटना हो गई कई सेनिक घायल हो गए कहा गया कि हमारे सेनिक कम घायल हुए है चीन के सेनिक घायल ज़ादा हुए है रक्ष्या मंतरी ने क्या क्या को कहा मैं आपको विस्तार से बताऊंगा लेकिन जब एक बर सुनी आप जब विपक्स के नेताओं की तरब से विपक्स के संसदों की तरब से बहतराज जताय जा रहा था कि 9 दिसम्बर को ये घटना हुई 12 दिसम्बर तक चला गया आपने क्यों नहीं बताया राजनाथ सिंग कह रहे हैं छुट्टी थी सुनीजे अब दरसल राजनाथ सिंग या पर जिकर कर रहे हैं कि छुट्टी थी तो छुट्टी थी सही बात है लेकिन ज़र आप देखिए कलेंडर पर नगाय डालिए 9 दिसम्बर को जब ये घटना हुई तो सुक्रवार था और 9 दिसम्बर की जो है ये घटना होने के बाद में 10 और 11 को 10 और 11 को सनीवार और रितवार था चलिए माल लेते हैं कुछ देर के लिए कि 10 और 11 की छुट्टी थी शैद नहीं बता सके लेकिन 12 तारीक को 12 तारीक को कल क्यो नहीं बताया गया कल इस बात को संसद में क्यों नहीं रखा गया 12 तारिक को कल शाम को एक खबर आती है और वो भी मीडिया में आती है A.N.I. के हवाले से खबर फ्लेश होती है और A.N.I. के हवाले से खबर फिर वो इस पर चर्चा होने लगती है तो कम से कम अगर राजनाच सिंग जी को ही माल ले तो फिर 12 तारिक को जब संसद पूरे दिन चला है उस वक्त भी क्यों नहीं ये बात रखे गई बड़ा सवाल है ये ये सवाल ऐसे नहीं कि इसको हम जो है इस पर चर्चा नहीं होने चाहिए इस पर सवाल सरकार से पूछाना जाना चाहिए जब देश के संसद वहाँ पर वैठे थे और देश के संसदों से इस बात को लेकर करके चर्चा होनी चाहिए गटना हुई है अब आगे इसमें किस तरह का क्या और एक्षण हो सकता है इस पर सलामस्वरा होता है कि जवान सहीद नहीं हुआ है एक अच्छी बात उन्होंने बताई कि चलिए कम से गम जो है वो जवान हमारे घायल जरूर हुए है लेकिन कोई जवान सहीद नहीं हुआ है किसी जवान की सादत नहीं हुई है इस बात को उन्होंने का दूसरी बात उन्होंने कही कि पीले के ज देशी इस्तिती साफ हम माने कि कमसगम ऐसा नहीं है कि जिस तरह से लद्दाक के अंदर हुआ था फिंगर फोर तक आ गए थे और फिर काफी दिनों तक काफी महीनों तक वो चीज़े चलती रही तो कमसगम अगर राजनात सिंग जी को देश के रक्षा मंत्री को इस बात को मा पाद में उन्होंने कहा कि वहाँ पर एक मिटिंग हुई दोनों देश के अधिकारियों की तरफ से और उसमें इस बात को दोराया गया कि चीन ने जो किया है वो सही नहीं है और उसको दोबारा दोराया नहीं जाना चाहिए सुनिये ज़रा अधनी अध्यक्षम होता है मैं इस गरिमा मई सदन को अरुनाचल प्रदेश के तवांग चक्तर में हमारी सीमा पर 9 दिसंबर 2022 को ही एक घटना के बारे में अउगत कराना शाहूंगा प्लेच इस्टेटमेंट के बीज में नहीं बोलते हैं नौ प्लेच नहीं नौ दिसंबर 2022 को प्लेच टुप्स ने तवांग सेक्टर के यांग से एरिया में लाइन आफ एक्षिल कंट्रोल पर अजिकरमण कर इस्टेटस को को एक तरफा बदलने का प्रयास किया चाइनाज के इस प्रयास का हमारी सेना ने जढ़ता के साथ सामना किया है जख्षमोदे और इस फेसाप में हाथा पाई भी हुई है भारती सेना ने भादुरी से पियले को हमारी टेर्टरी में अट्रबन करने से रोका और उन्हें उनकी पोस्ट पर वापस जाने के लिए मजबूर कर दिया ध्यक्षमोदे इस जड़प में दोनों और के कुछ साइनिकों को शोटे भी आई है और मैं इस सदन को आउगत करना शाहता हूँ कि हमारे किसी भी स्टैनिक की नो तो मृत्य हुई है और नहीं कोई गंभेज रूप से घायल हुआ है इंडियन मलेट्री कमांडर्स के टाइमली इंटर्वेंशन के कारण पी एले सोल्जर्स अपनी लोकेशन पर वापस चले गया ध्यक्षमोदे और इस घटना के पश्चाथ एरिया के लोकल कमांडर ने ग्यारह दिसंबर तो हजार वाइस को अपने चाईरीज काउंटर पार्ड के साथ अस्थापिल व्यास्था के तहक एक फ्लैग मिटिंग की और इस घटना पर चर्चा की चीनी प्रक्ष को इस तरह के एक्संट के लिए बना किया गया और शीमा पर शांती बनाये रखने के लिए कहा गया इस मुद्धे को चीनी प्रक्ष के साथ कूटनीती कस्तर पर भी उठाया गया है कीन के साथ जो जड़ब का मुद्धा है ये गंभीर इस पर गंभीरता के साथ बादचीत होनी चाहिए थी रक्षामंत्री जी जरूर सामने आये, रक्षामंत्री जी ने बादचीत जरूर की लेकिन हर चीज पर कहीं पर छोटे की चोटा जगर कुछ घटना होती है कई पर छोटे चोटा अगर कई पर पूल का उधगाटन करना होता है कोई रोड का उधगाटन करना होता है तो वहाँ पर कोन पहुंच जाता है और आज देश किसका इंचजार कर रहा था क्या वो आए या नहीं आए इस बात को भी जराब सोचे गंबीर मुद्दा है और इस गंबीर मुद्दे पर देश के जवानों के साथ में नाकेवल पूरे देश को पूरे विपक्स को पूरी मीडिया को एक जूट होना ही होना चाहिए इसमें कहीं से कोई सक्सुबा नहीं है कोई किन्तू परंतू अगर मगर नहीं है हम हमारे देश के जवानों के साथ में आखरी तक रहेंगे अंतिम सांस तक रहेंगे क्योंकि वो अपनी अंतिम सांस तक हमारे लिए खड़े हैं देश के लिए खड़े हैं देश भी उनके लिए खड़ा रहेगा लेकिन सवाल यही है कि इतनी बड़ी घटना होती है और मैंने कल जैसे आपको डिटेल में बताया था ये आखिरकर अब क्यों हो रहा है 55 साल से कुछ नहीं हुआ था और 35 साल जो आखरी जो 1987 में घटना हुई 55 साल के बाद में पहली बार 2020 में ऐसा हुआ कि भारत-चीन बोडर पर हमारे जवानों की सादत हुई 55 साल के बाद और 35 साल के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है अब दोबारा से कि कोई जड़ब की खबरे सामने आ रही है तो क्या चीन जिस तरह से लगातार उसको प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी कहते कि विस्तार बाद जो है वो नहीं चलेगा केवल उतना भर कह देने से क्या चीन जो हो काबू में आ रहा है या चीन को लेकर के कोई औरन निती हमें बनानी चाहिए क्योंकि देखिए जो हमारी रक्षामन निती होती है जो हमारी विदेश निती होती है वो किसी सरकार की नहीं होती है वो देश की होती है कोई एक सरकार किसी विदेश निती को और रक्षा निती को आकर के पलट नहीं देती है हमारी पाकिस्तान के साथ में जो विदेश निती है रक्षा निती है वो ही चलती रहती है, चीन के साथ में भी ऐसा ही है, हम अमेरिका से कितना वैपार करेंगे, अमेरिका के साथ में कितना रक्षा की खरुदारी करेंगे, रूस से कितना करेंगे, ये हमारा देश की निती है, और वो चाहिए कॉंग्रेस की सरकार आजाए, चाहिए बीजेपी की सरकार आजाए या किसी और कि सरकार आजाए वो उसी तरह से चलती रहती है उसमें जो फेर बदल होता है वो उसके हिसाब से होता है कि कोई निती हम बनाते हैं तो हम टारगेट रखते हैं कि 10 साल के लिए की निती बना रहे हैं और 10 साल तक हम जो है इस कीज को देखते हैं तो चीन को ले करके कि हमें वाकई एक नई रणनीती पर काम नहीं करना चाहिए क्योंकि चीजे सही होती भी दिखाई नहीं दे रही है भले ही जो है हम इस बात पर कहें कि इस बार हमने चीन को जादा नुकसान पहुंचाया जिस तरह से सरकार कह रही है मीडिया की रिपोर्ट आ लेकिन आखिरकार हो क्यों रहा ऐसा यह नोबती क्यों आ Daisë respectively विचार होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए और चुटी की यह बात अगर किसी और सी ऑर ने में कही होती तो क्या आपको लगता है कि मीडिया उसको ऐसी छोड़ देता सोची ज़रा इस बात आप क्या मानते हैं नीचे कमेंट बुक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए मैं आपके कमेंट पढ़ूँगा इस वीडियो खूब शेयर कीजिए और इसी तरह इंग तमान खबरों के लिए ओलाइन नीचे ने सब्सक्राइब कीजिए साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाईए ताकि जैसे को वीडियो अप्लोड करें उसकी नटफिकेस न आपको तुरंद मिल सके धन्यवाद